नमस्कार सभी का मैजिक मसाला बाइ माला के किचन में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज की डिस्ट जो है वह जट पर बनना वादी है तो इस दिस्ट देखने के लिए आप मेरे चैनल पर बने रहें और जो लोग मेरे चैनल पर नए है प्लीज जुरू सब्सक्राइब कर लिए और एक बेल का निसान रहता इसको क्रेस किजिए जिसे मेरे हर वीडियो आपको टाइम पर मिल सकती है और पूरा वीडियो देखिए चली स्ट आज हम बनाने जा रहे हैं पनीर के लड़ू पनीरी लड़ू जो एक बहुत हेल्दी लड़ू है और एक हेल्दी मीठा है इसको बना के में फ्रिज में स्टोर भी कर सकते हैं और यह बहुत ही सॉफ्ट और मुमें घुल जाने वाले लड़ू है बच्चों को तो भाएंगे ही बड़ों को भी बहुत अच्छे लगेंगे चली बनाना स्टार्ट करते हैं इसके लिए कुछ चीज है लाइची पाउडर यह बीशकंदर डालेंगे और दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे आपस में बाइंडिंग कर लेंगे चला लेंगे जो लोग बरत करते हैं वह भी इसको खा सकते हैं अगर मिल्क पाउडर अपने खाने में इस्तमाल करते हैं तो एक बहुत ही अच्छा स्वीट है यह गैस कर लियो और आगे का प्रोसेस रख ली कड़ाई मैंने इसमें डालेंगे एक बड़ा चमस देशी घी घी थोड़ा सा मारा गरम हो जाएगा उसके बाद हम इसमें डालेंगे मैस किया हुआ पनीर और मिल्क पाउडर अग दोनों को दीमे से मध्य मास पर भूनेंगे बहुत जाता रागनी करना हलका सा हमने इसको गोल्डन करना है तो मैंने सारा मिक्चर इसके इंदर डाल दिया और इसको अब हम धिरी-धिर करके ऐसे चला लेंगे कड़ाई को पकड़ लेंगे क्योंकि यह हलकालका नीचे लगता है तो हम इसको बूलने हैं हलका सा यह गोल्डन हो गया है मैं चीज़ेस कंदर डाल रही हूं पहले मैंने डाल दिया काजू एक बड़ा चम्मच पर एक चोटा चम्मच यह पिस्ता एक बड़ा चम्मच इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से अब कम जद अपने साब से कर सकते हैं और कोई डाइफूट ना खाते हो तो इसकी बिक्ट सकते हैं और कुछ एड़ करना है तो एड़ भी कर सकते हैं दोस्तों इसी टाइम में यह देखिए इस दोनों को अच्छे से भूनना है जिससे सारी चीज़ें आपस मिक्स हो जाए कर फेश्क कलर में अड़ा च्पवान दुद एक जड़ प Eagle अचे सकते हैं यह हो गया है सब की जैजें ले अपर हो इस पहर नहीं मिक्स हो गया है और म यह लिक्वरडी टाइब हो जाएगा तो तो हलका थंडा हो जाएगा तो यह हम दो बड़े चमच सूगर पावडर मिलाएगे अकर ज्यादा मिठ्या खातें त्टिन बड़े चमच एच्पावडर आप डाल लेंगे यह दो बड़े चमच सूगर पावडर पावडर चीनी को पीज़ लिया है इसमें आप घुरा भी ड तो सुगर भी अच्छे से मिक्स हो गया है तो सारी चीजें आपस में अच्छे से मिक्स होगे एक डो जैसा बन गया आटे जैसा बन गया यह बस अब यह नॉर्मल सा गरम है अब इतने ही गरम टेंपरेचर पर हम इसको में चूछ सके हाथों में हलका सा ओविल लगा लेंगे ज decipher लडू अच्छे से चिकने होके बनेंगे तो अच्छ छोटा बड़ा अपने साब से हम कर सकते हैं आक तो यह देखे आसे गोल करते हुए लडू बना लेंगे सारे अचल्दो के इसाब से लिडू बनाने हैं हलका सा देशी घी हाथ हमें अपलाई करके इस तरह से लड़ू बना के रखते जाएंगे तब आपके घर में पाटी हो रही हो को या कोई और ओके सनों जिसमें मीठा खाने का है तो आप इसको बना के अपने मेवानों को थिला सकते हैं उन्हें हैरान कर सकते हैं बहुत कितना अच्छा मीचा है चलिए सारे लड़ू तयार कर लिए मैंने और इसको कर लिए गार्निस इसमें मैंने किया है चोकोचेप से गार्निस अगर आप वरत के लिए बना रहे हैं तो इसको इसको किप कर दें और अगर आपको चॉकलेट लड़ू बनाने है तो बैटर को भूंते टाइम ही जो मिंचे भूनतास में आप चॉकलेट पाड़ू डाल सकते हैं तब यह चॉक प्रेस्ट लाइक कीजिए पर अपने रिस्पॉंस जरूर दीजिए और आगे मैं आपके लिए क्या बना सकते हूं प्लीज प्लीज जरूर बताएए जो लोगों ने अभी मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लिजिए शेर करना जय कोई कक सब्सक्राइब कि कि अनल्ग किया उक किष्ड़ा कर लोगों सब्सक्राइब